एक बार एक कवी हुआ करता था उसकी माली हालत इतनी खराब हुई कि घर में खाने के लाले पड़ गए इसी कारण उसने महल में जाकर राजा से मदद मांगने का फैसला किया राजा के बुलाय जाने पर उसने अपनी कविताएं पढ़नी शुरू कर दी राजा बहुत प्रसंद हुआ और उसने कवी से अपना इनाम मांगने के लिए कहा कवी ने मोहरों से सजे शतरंज की और इशारा करते हुए कहा महराज अगर आप पहले खाने में चावल का एक दाना रखें और हर खाने के लिए उससे दुगना करते जाएं तो मैं समझूंगा मुझे मेरा इनाम मिल गया बस इतना ही राजा ने पूछा सिर्फ चावल का एक दाना और सोना नहीं जी हाँ महराज तो फिर ऐसा ही हो दर्बारियों ने चावल के दाने रखने शुरू कर दिये पहले खाने में एक दूसरे में दो तीसरे में चार चौथे में आठ इस तरह वो रखते गए जब दस्में खाने में चावल रखने की बारी आई तो उन्हें चावल के 512 दाने रखने पड़े बीसमें खाने तक संख्या बढ़कर पांच लाख चौबीस हजार दोसो अठासी हो गई आधे हिस्से तक आते आते बत्तीसमें खाने में चावल के दानों की गिनती दोसो चौदह करोड चौहत्तर लाख तिरासी हजार छेसो अड़ालीस हो गई जल्द ही गिनती अर्बों खर्बों में बढ़ गई आखिरकार अभागे राजा को अपना पूरा राजबाट उस चतूर कवी के हाथ हों सौपना पड़ा और इसकी शुरुआत चावल के सिर्फ एक दाने से हुई थी कहानी की सीख चक्र विद्धी की ताकत को कम नहीं आखना चाहिए अगर आप हर महीने नियम पूर्वक एक छोटी रकम निवेश करते हैं तब आपकी SIP आपके सेवा निवर्त होने तक एक बड़ी राशी बन सकती है